हर्याना की हर अपडीट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें स्टीवी हर्याना नियूज संदिक्द का कहना है कि इस अधिकारी ने 26 जनवरी को कुछ गलत होने पर मंच पर बैठने वाले चार किसान नेताओं को गोली मारने की साज़िश रची है अधिकारी ने उन चार नेताओं की तस्वीर भी सांजा के रखी है अगर प्रदशनकारी परेट के साथ निकलते हैं तो हमें उन पर फायर करने के लिए कहा गया था संदिक्द ने कहा कि प्रदर्शन कारे किसान हथियार लेकर जा रहे हैं या नहीं यह पता लगाने के लिए दो टीमें लगाई गई गई है फिर्षन हमारा प्रान यह था कि हुआ जोछे हुगी जैसे 26 व्रोषन को बढ़ने का कोशिश करेंगे तो पहले जो पहले जो लाइन की ँसमें कॉक्त शुट करेंगे पहले रोकने की कोशिश करेंगे अगर यह बाइचास नहीं रुखते तो इन पर शूट होने का ओर्डर है दूसरी चीज अगर तब भी नहीं रुखते इनके गुट्टों में ओर्डर है शूट करने का तीसरी जो पीछे से जो हमारी टीम होगी राट दोने के दस लिड़के ह पीछे से शूट करेंगे उनको प्लिस लोगों को यह लगेगा कि दिल्ली में दिल खिसान लोगों ने यह चलाए है इसमें उड़ती चोफ़ान जो 26 तारिकों जो रेली होगी उसमें से आधी जो 26 तारिकों इसमें से आधी लोग घर के होंगे पुलिस की बढ़ती में है चार चार लोगों को फोटो देदी गई है और जो हमें सिखाता है वह परदीप सिंग है आई थाने का सचो है वो है थाने का कौन है थाने का त्याया है प्रदीप सिंग है जब भी हमने थाने के देखा निए और जब भी हमसे मिलने आता था वह सिख्या कवर लगा के आता था था घुझा हमने राई हमने हमने इसका बैच देखा था रोन का नामनी नी बता है हमार को उनके फोटो जै सेरा हमारे पास नहीं है संदिक्द को पुलिस के वहन से उतार लिया गया किसान नेताम और पुलिस की टीम के वीच एक कमरे में संदिक्द की मौजूदगी में बातचित हुई इसके बाद पुलिस संदिक्द को लेकर सोनिपत के कुंडली ठानी ले गई पुलिस के मताबिक उसका पहली कोई आपराधिक रिकॉर्ड नहीं रहा है